हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश Abhipsa Education For excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो भाई आप लोग मस्त मजे से अपना पढ़ाई कर रहे होंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी और जितना स्मूथली से आप चल रहे होंगे भाई उसमें मैं पूरा गारंटी ले सकता हूँ। क्यों? क्योंकि आप जो है पूरा अभी एक महीने जो चले आ रही हमारी जो सीरीज उसमें आप पूरा जोर शोर से अपना पार्टिसिपेट कर रहे होंगे भाई, और अपना जितना भी स्टडी था उसको भी कंटिन्यू आप जो बच गया था पोर्शन उसको भी कंप्लीट कर रहे होंगे और जो रिवीजन था उसको भी कंप्लीट कर रहे होंगे। मैं आशा करके चल रहा हूँ भाई। और अगर जो नहीं बचा हुआ है, जो चीज़ बचा हुआ, जो चीज़ आपको चाहिए वो भी हम ला रहे हैं और जल्द ही आने वाला है भाई। इस चीज़ की मैं क्या करता हूँ, आपको गारंटी देता हूँ भाई कि आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करा के ही दे रहे हैं। अभी जो बचा हुआ है हमारा क्या कक्षा दसवीं विज्ञान का, वो भी अभी आपका जो biology पोर्शन भी आ रहा है और आपका physics पोर्शन भी आ रहा है भाई। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको स्टडी अच्छे से चल रहा है और जो बच गया है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम क्या डिस्कस कर रहे थे भाई? आज हम डिस्कस कर रहे हैं इकाई नंबर सेवन का कौन सा चैप्टर है भाई? चैप्टर नंबर वन। कौन सा? आपके तीन तथा चार अंक वाले जो प्रश्न हैं। क्यों? क्योंकि इसमें से आप जो एक नंबर के जितने क्वेश्चन वो कर लिए थे और दो नंबर के क्वेश्चन इससे आता नहीं है, जो तीन नंबर और चार नंबर के क्वेश्चन आता है, हालांकि छोटे रूप से आता है इससे क्वेश्चन, है ना। तो तीन नंबर और चार नंबर से आता है जो क्वेश्चन, और एक और चैप्टर है जो चैप्टर नंबर आपका फिफ्टीन है, उससे क्वेश्चन आता है। क्योंकि इस यूनिट में दो इकाई है भाई, सॉरी इस इकाई में यूनिट और इकाई एक ही बोलते हैं, है ना। इस यूनिट में मतलब आपके सतवां नंबर, सातवां नंबर का जो यूनिट है, इकाई है, उसमें दो चैप्टर है, एक चैप्टर नंबर एक और चैप्टर नंबर फिफ्टीन। तो उससे क्वेश्चन कितने आएंगे भाई? तीन और तथा चार अंक के प्रश्न, ठीक है। हालांकि मैं दो से तीन बोल देता हूँ कभी कभी, ठीक है, कंफ्यूज हो जाता है, है ना। तो हाँ, अब स्टार्ट करेंगे क्या हम नए जो है चैप्टर है कौन सा आपका, ये एक नंबर जो इकाई का है ना, जो इकाई सेवन का एक नंबर जो चैप्टर है उसके बड़े बड़े क्वेश्चन उस पर चर्चा करेंगे भाई, ठीक है। तो आपको पूरा दिक्कत तो हुआ ही नहीं होगा, क्यों? क्योंकि जीवों का विकास के बारे में जो मेन मेन चीज है क्या होती है उसका मैं डिस्कशन हल्का फुल्का उसमें किया था, और जो कुछ बच गया है उसको मैं अभी करने वाला हूँ, और आप चैप्टर भी पढ़ के आए होंगे, है ना भाई। तो इसी कड़ी की शुरुआत करूंगा और आज हम डिस्कस करेंगे दो से तीन नंबर के जो क्वेश्चन है इवैल्यूएशन का, उसका आज हम लोग चर्चा करने वाले भाई, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम जो है पूर्वज के बारे में डिस्कस किए थे, आदि मानव से लेकर हमारा जो क्या है भाई पूर्वज बंदर थे, वहां से लेकर हम जो आज मनुष्य हैं, है ना, वो सब के बारे में डिस्कशन कर रखा था। और अभी हम ये जो इस पर डिस्कस ही कर रहे हैं भाई, क्या कि सर ये सब होता क्या है, जो सब कौन जो है वहां गया था, जो देख कर आया, अवलोकन करके आया है, इसके बारे में पता चला था कि डार्विन सर थे जिन्होंने हर चीज एनालिसिस किया है, अवलोकन किया था, ठीक है। तो इसी कड़ी की शुरुआत हम करते हैं भाई, और आज हम देखते हैं कि कैसे दो नंबर और तीन नंबर के जो आप पूछे जाने वाले क्वेश्चन है वो कैसे आते हैं। तो मैं बात करूं डार्विन और वैलेंस, वैलेंस जो सर थे, है ना, वो भी एक प्रोफेसर थे उस टाइम में। <clears throat> है ना, वो भी एक साइंटिस्ट थे। जैसे डार्विन सर ने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, जैसा अवलोकन किया था, वैसे वेलेस सर भी अपना अवलोकन करते हुए वो भी भापे और जाने कि कैसे जो आपके क्या है भाई, जो आपके जो एरिया है, अफ्रीका जो एरिया है, सॉरी अमेरिका का जो एरिया था, जो द्वीप में जब गए थे, कैसे वहाँ का वातावरण से लेकर वातावरण कैसे थे और कैसे का क्या जंतु कितना सेंटीमीटर है, क्या होना चाहिए, ये सब का जब उन्होंने एनालिसिस किया तो उन्होंने बताया। और उसी बीच में डार्विन और वेलेस सर ने क्या किया था भाई, जीवों का विकास का सिद्धांत दिया। तो वो क्या हमें बताता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था 2020 में पूछा गया था। तो क्या पूछा गया था सर कि विकास का सिद्धांत क्या है डार्विन सर और वेलेस सर के द्वारा। तो हम बात करेंगे इस पर, तो हमें पता क्या चलता है भाई कि ये जो मेनली रूप से मुख्य रूप से बताता है जीवों में पाए जाने वाली विविधता के रूप में, विविधता। <clears throat> अब ये विविधता ये क्या चीज है भाई, विविधता कैसे जीव जो है एक समान ना होकर डिफरेंट डिफरेंट रहता है, ये कहा जा सकता है, है ना। तो ये क्या होती है, अब थोड़ा सा दिमाग को आप रिवाइंड करिए, ये चीज आप समझिए। हम आज बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ से बात कर रहे हैं, तो हमारी बोली जो है छत्तीसगढ़ी भी रहती है, हिंदी भी रहती है, और कई लोग ऐसे हैं जो english भी बोलते हैं, कम मात्रा में रहती है। अब आप पहुंच गए साउथ इंडिया, साउथ इंडिया मतलब दक्षिण अफ्रीका की ओर, सॉरी दक्षिण इंडिया की ओर, दक्षिण भारत की ओर। अभी अफ्रीका नहीं जाना है हमें, देश क्रॉस नहीं करना है अभी, फिलहाल हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ भारत के अंतर्गत जो और राज्य है वहाँ के। तो इस राज्य में अपना छत्तीसगढ़ राज्य में हम बोल रहे हैं छत्तीसगढ़ी भाषा, हिंदी भाषा, ठीक है। हम पहुंचे दक्षिण भारत, है ना, साउथ पहुंच गए, वहां जाकर देखते हैं लोग वहां english ही बोल रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग english ही बोलते आ रहे हैं कब से, जब से दक्षिण भारत की उत्पत्ति हुआ है तब से वो लोग क्या कर रहे हैं, जब से वो राज्य बना है, जब से उधर लोग जो है जीवित हुए हैं, वहाँ पर वहाँ पर विकसित हुए हैं, तब से वो कौन से लैंग्वेज यूज कर रहे हैं भाई, वो यूज कर रहे हैं क्या, english लैंग्वेज। क्या यूज कर रहे हैं, english लैंग्वेज। और कुछ जगह जैसे कि मैं बात करूं, जैसे मैं चला गया नॉर्थ इंडिया में ना, ऊपर चला गया दिल्ली साइड, उधर देखता हूं कि दिल्ली साइड वाले भी अपना प्योर हिंदी प्योर english बात कर रहे हैं। मतलब इससे क्या समझ में आया कि सर जो एरिया है, एरिया स्पेसिफिक लोग बदल जाते हैं, या फिर एरिया स्पेसिफिक लोग अपना जो क्या है वॉइस है, या फिर जो अपना बात करने का जो लैंग्वेज है, है ना, भाषा है, वो बदलता है। मैं ऊपर गया नॉर्थ में, वो लोग अलग बात कर रहे हैं, नॉर्थ साउथ में गया वो लोग बात कर रहे हैं, हम लोग सेंटर में है छत्तीसगढ़, वो लोग भी अलग बात कर रहे हैं। लेफ्ट राइट मतलब आपका जो ईस्ट और वेस्ट गया उधर के लो, लोग, जैसे कोलकाता गया मैं, हाँ वहाँ बंगाली बात कर रहे हैं। तो ये क्या हो रहा है, कुछ विविधता है, लोगों में भी विविधता पाई जा रही है। क्यों? क्योंकि ये जो है अपने परिवेश और अपने क्या भाई अपने आसपास के माहौल के हिसाब से ढल जाते हैं। तो ये चीज समझ में आया। तो ये जो है विविधता, अब देखो ये आसान भाषा में समझ में आया क्लियर। अब हम बात कर रहे हैं जीवों में विविधता। तो जीवों में विविधता पाई जाती है, कई ऐसे जीव है जो ज्यादा एज ज्यादा है, जैसे कि कुत्ता अगर जैसे पाँच साल जी रहा है, चार साल जी रहा है, और जैसे हम मनुष्य, हम मनुष्य कितने जीते थे पहले भाई, 110, 120, 130, 140, 150 साल जीते थे पहले की बात है। अब अब कितना साल जी रहे हैं, एवरेज अगर बात करूं तो 70 से 80 में लुढ़क जा रहे हैं, है ना। अब ये क्यों हो रहा है? पहले हमारा एज जो है डेढ़ सौ साल जीते थे, डेढ़ सौ का टारगेट करते थे, और उसके बाद पता चलता है कि सौ साल में एक शताब्दी मारे, एक शतक मारे, डेथ हो जा रहा है, हंसते हंसते लग जाए रास्ते टाइप चल रहा है। तो इससे क्या समझ में आ रहा है कि हर कोई का एज जो है, हर कोई जीव का एज डिसाइड रहता है। अब वो क्यों डिसाइड रहता है और कैसे डिसाइड रहता है? तो क्योंकि सबका एक क्या है भाई, एक आयु काल होता है। वो आयु काल क्यों होता है? वो जो है उसके परिवेश, उसके वातावरण और उसके रहन सहन से डिसाइड होता है कि वो कितना साल जी सकता है, खान पान कैसा है उस हिसाब से, और उसके परिवेश, उसके और नस्ल, उसके जो क्या है भाई, उसके जो नस्ल बोला जाए तो इसको जो प्रजाति जो चली आ रही है वो कितना आयु काल तक रहता है, उस हिसाब से उसका जो जीवन काल डिसाइड होता है। तो उस हिसाब से जीवों में विविधता पाई जाती है और अपने आसपास के वातावरण में जो इफेक्ट पड़ता है उसका ज़्यादा क्या होता है भाई, एज से रिलेशन रहता है। यहाँ तक की बात समझ में आई? तो ये बोल सकता हूँ डार्विन और वेलेस सर जो है प्रतिपादित जीवों के विकास के सिद्धांत में हमें क्या पता चलता है कि जीवों में विविधता पाई जाती है, वो अपने आसपास के भरण पोषण जो करता है, पालन पोषण जो होता है उनका, उस उनके हिसाब से ही वो क्या करता है, जीवन यापन करके अपना आगे बढ़ता है। ठीक बात समझ में आई? तो ये दो नंबर क्वेश्चन में आया तो आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा और साथ में विविधता के बारे में थोड़ा डिस्क्राइब कर दीजिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और ये कैसे पूछा जाएगा उस पर भी चलेंगे। अब देखते हैं कृत्रिम चयन, प्राकृतिक चयन और अनुकूलन को परिभाषित कीजिए, जो कि अट्ठारह में पूछा गया था, बीस में पूछा गया था, बाईस में पूछा गया था। दो नंबर का क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन आता रहता है इस चैप्टर से भाई। एक डिसाइड नहीं रहता कि कभी दो नंबर से ये क्वेश्चन पूछ दिया, कभी इसी को दो दो नंबर करके ही पूछ दिया। तो इस चीज को आपको समझना है भाई, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई। चलिए अब देखते हैं इसका क्या क्या है भाई आंसर। अब कृत्रिम चयन बोलते हैं पता चल रहा है क्या, नेचुरल जो लोग जो सिलेक्ट करते हैं वो है चयन, है ना, कृत्रिम चयन। अब कृत्रिम चयन बोलते हैं आपको कृत्रिम वर्ड बहुत बार सुने होंगे भाई। वो क्या बोलता है सर? वो बोलता है क्या कि वह चयन जो मनुष्य के द्वारा के, किया जाता है। अब किसके द्वारा किया जाता है भाई? मनुष्य के द्वारा, मतलब हमारे द्वारा किया जाता है, है ना, वो जो है कृत्रिम चयन कहलाता है। और यह चयन वनस्पतियों में महत्वपूर्ण है। देखो भाई क्या बोल रहा है कि कृत्रिम चयन जो नेचुरल हम जो चयन करते हैं, जो सिलेक्ट करते हैं, जिसका सिलेक्शन होता है, वही क्या कहलाता है, कृत्रिम चयन। अब बात करें क्या, अब बात करें प्राकृतिक चयन, जो नेचर जो है खुद सेलेक्ट करे कि ये जो जीव है पहले से ऐसा रहेगा, उसमें हम क्या नहीं कर सकते भाई। जैसे कुत्तों की नस्ल बदल दिया जाता है, है ना, कुत्तों की नस्ल जैसे आयु काल को बढ़ाने के लिए भी कुछ कुछ क्या किया जाता है भाई। या फिर ये बोलूं कि आप सुने होंगे जर्सी गाय का वर्ड सुने होंगे, जर्सी गाय बोलते ही पता चलता है क्या सर, इसको जो है कुछ नेचुरल प्रोसेस से, है ना, उनके अंदर में कुछ ऐसा क्या डालते हैं भाई, नेचुरली जो कृत्रिम चयन किया जाता है और उनके जो बछड़े पैदा होने वाले हैं वो कुछ ज्यादा कहा जा सकता है, एक वर्ड बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं भोकर्ण बोल देते हैं, है ना, मतलब क्या कि कुछ ज्यादा हष्ट पुष्ट दिखने वाला बछड़ा पैदा होता है। सर ये तो नेचुरल प्रोसेस नहीं है, इसके लिए कुछ तो किया गया है जो क्या है भाई, कृत्रिम चयन का प्रोसेस है, ठीक है। उसी प्रकार प्राकृतिक चयन वह चयन की प्रक्रिया है जिसमें प्रकृति स्वयं चयन करती है, प्राकृतिक चयन कहलाती है, ठीक है भाई, बात समझ में आया। तो इस चैप्टर से मैं बताया अभी गलती से बोल दिया था आपको दो से तीन नंबर करके, है ना। इसमें तीन और चार नंबर के क्वेश्चन आते हैं। कैसे पूछा जाता है सर? कभी तीन नंबर में पूछ दिया जाता है, कभी चार नंबर में पूछ दिया जाता है, ठीक है। और ये डिसाइड नहीं रहता कि चार नंबर क्वेश्चन यही आना है, लेकिन जो बड़ा लेंथ में है वो चार नंबर के पूछ सकते हैं, लेकिन जो छोटा छोटा है उसको क्या करता है, दो नंबर और दो नंबर करके भी चार नंबर में पूछ सकता है, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, लेकिन जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका प्रीवाईक्यू है हम उस पर डिस्कस कर ही लेते हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की भी बात कर लेंगे भाई, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन इससे रिपीट होती है भाई, आप इस चीज़ मान के चलिए और जान के चलिए। क्यों? क्योंकि सर इस, इसके पास और क्वेश्चन ही नहीं है, वो बता दिया है आपका क्या डार्विन सर ने क्या खोजा, क्या किया, अवलोकन किया और इससे संबंधित क्या है भाई, अवस्थाएं कितना है, क्या होती है, होना चाहिए, और उसका प्रोसेस को बता दिया है, तो आपको और कुछ इससे क्वेश्चन ही नहीं बनता, ठीक है। खैर चर्चा करते हैं इस पर और। तो हाँ, अब तीसरा देखें अनुकूलन। अनुकूलन क्या है भाई? अनुकूल हो गया, वातावरण के अनुकूल है, वातावरण अनुकूलित नहीं है, ये सब सुने होंगे आप पहले से ही। तो उसी अनुकूलन को, वही वातावरण जो अनुकूलित है वही शब्द को बात करूं तो वो बोलता है कि सभी जीवों को ऐसे लक्षण जो जीवों के जीवित रहने के लिए <clears throat> अनुकूलित होते हैं वह उसका अनुकूलन कहलाता है, ठीक है भाई। अनुकूल होना, अनुकूल मतलब क्या, जो लक्षण जो है जो उसके वातावरण में जो ढल जाता है वही कहलाता है अनुकूलन, ठीक है। तो आपको तीन नंबर का मैनेज हो गया बच्चों, तीन नंबर आपको मिल गया भाई, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। <clears throat> एक ही जाति समूह में उपस्थित सभी जीवों के लक्षण समान होते हैं, इस समानता के कोई तीन कारण लिखिए। एक ही जाति के, सॉरी, एक ही जाति समूह में उपस्थित सभी जीवों के लक्षण समान होते हैं, मतलब क्या, लक्षण समान हो रहा है मतलब क्या भाई, सेम सेम दिख रहा है। मतलब ये बात करूं, हम ह्यूमन नेचर है, हम आदमी हैं, हम मनुष्य हैं, हम, हम मनुष्य के एग्जांपल देंगे ताकि आपको अच्छे समझ में आए। अब मैं बोलूं कि आपके दादाजी, आपके पिताजी और आप, ठीक है, कुछ सिमिलैरिटी ढूंढने की कोशिश करिए। क्या आपके कान जो है जितना लेंथ में था, है ना, या फिर ये बोलूं कि ये जो है जो कान का हिस्सा है, क्या वो आपके जो ये वाला पोर्शन है, चीक के पोर्शन है, उससे जुड़ा हुआ है या फिर ये अलग से है, है ना। मतलब मजेदार चीज है। क्या आपके जो नोज है वो थोड़ा सा आगे निकले हुआ है या फिर थोड़ा नीचे निकला हुआ है, या फिर आपके आंख का जो है पुतली है उसका कलर काला कलर है या फिर क्या है भाई, काला कलर है या फिर भूरा कलर है। ये कहीं ना कहीं आप जो पढ़ने वाला है, जो नेक्स्ट चैप्टर बताने वाला हूँ अनुवांशिकी, इसमें आता है। लेकिन ये बोल क्या रहा है, एक ही जाति समूह में उपस्थित सभी जीवों के लक्षण समान होते हैं। क्वेश्चन भी वही है। आपको देखो ये चीज मान लीजिए और जान जाइए कि jeev vigyan में हम जीवों के बारे में जब बात ही कर रहे हैं तो वो कुछ भी क्वेश्चन पूछे आपको ये समझना है, उसे कॉन्सेप्ट में जाना है कि पूछ क्या रहा है। जैसे एक ही जाति समूह में उपस्थित सभी जीवों के लक्षण क्या समान होते हैं। अब समान होते हैं तो उसके रीजन क्या हो सकता है, इस पर चर्चा करना बोल रहे हैं। तो भाई जैसे मैं अभी आपको बता रहा, रिलेट करा रहा था, उससे आप चीज समझ में आया होगा। या फिर ये बोलूँ कि जैसे कुछ, जैसे आपके यहाँ पर चीक पे तिल है, है ना, जैसे मेरे यहाँ पर तिल है, तो हो सकता है क्या आपके दादाजी में या फिर मेरे दादाजी में रहा होगा, है ना। तो ये कुछ कुछ सिमिलैरिटी पता चल रहा है। तो इसका एग्जाम, उसका आंसर देखूं मैं अगर, तो मुझे पता चलता है कि विविध जीवों की उत्पत्ति एक समान पूर्वज से हुई है।
मतलब समझ रहे हो, हमारा पूर्वज बंदर था, तो बंदर से ही सबकी उत्पत्ति हुई है। अगर पूर्वज हमारा जो बंदर था वो जो है धीरे धीरे करके आदि मानव बना, फिर जाके हम ये आदमी या फिर मानव बना। मतलब सबको पूरा जब ओरिजिन एक ही है सर, तो सबके सिमिलैरिटी होने के चांसेस है। अब ये अलग चीज़ है कि कुछ जो है नॉर्थ इंडिया में, कुछ जो है साउथ इंडिया में गया तो लैंग्वेज बदल गया है ना, वही बात समझ में आ रहा है ना। तो वही जो है जीव में जो बात चल रहा है। और दूसरा बात करूं, इनकी संरचना एक समान होती है, जाहिर सी बात है, दोनों हाथ, दोनों पैर, एक नाक, दो आंख, दो कान, सबको सिमिलैरिटी है, है ना। तो ये सब होने के कारण ही तो लक्षण समान होता है भाई। कब पूछा गया था सर? ये 20 में पूछा गया था, 18 में पूछा गया था, ठीक है। तो ये जो तो दो से तीन ऐसे रीजन है जिसके बारे में आपको समझाना है भाई। और क्या है सर, और मैं बात करूं, इनके कार्य एक समान होते हैं। अब सब जो है सुबह उठते हैं, ब्रश करते हैं, चाय पी लेते हैं और नाश्ता कर लेते हैं, फिर दोपहर में क्या करते हैं, लंच कर लेते हैं, रात को डिनर कर रहे हैं, सब वैसे रूल्स फॉलो कर रहे हैं। वैसे ही अगर मैं जीव जंतु की बात करूं, सुबह उठते हैं, मतलब <laughs> वो तो जनरली कम ही नींद लेते हैं अक्सर, तो वो क्या करते हैं, जैसे खा रहे हैं अपना हरा साग सब्जी जैसा भी हो जो भी हो वो खा रहे हैं। या फिर मैं बात करूँ गाय की, हमारी गाय हमारी माता है, वो हमने बहुत लिखा है, है ना, ऐसे में बहुत पूछा गया था बचपन में। हाँ, तो ये सब जो है ये जीव जंतु से लेकर आपके बकरी, आपके सांप, आपके मेढक, ये सब भी अपना एक दिनचर्या रहता होगा। वो जितने भी मेढक की प्रजाति है, जितने भी सर्प की प्रजाति, सांप की प्रजाति है, जितने भी केवल, के, क्या केचुए हैं, जितने भी नेवले हैं, उन सब की प्रजाति जैसा है, सबका एक सिमिलैरिटी रहता है, सबका एक नेचर रहता है, जो सिमिलैरिटी बोलते हैं, इनके कार्य जो है एक समान है, जिसके वर्ग जो भी लगभग सिमिलैरिटी रहता है, इसका उनका समुदाय बढ़ जाता है, समुदाय बढ़ जाता है, है ना, कम्युनिटी अलग हो जाता है। लेकिन ये है ना भाई, उनकी कम्युनिटी तो सब जो मेंबर है वो उसका एक समान गुण होगा ना, तो एक समान जब गुण ही है उसका तो लक्षण जो क्या होगा भाई, सभी जीवों के लक्षण समान होंगे ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप अपने से अच्छे से लिख सकते हैं भाई। क्लियर हुआ ये? तो यही जो समझा रहा था मैं वो आपको बता देगा और इसमें आपको 2 से 3 नंबर मिल जाएगा भाई, ठीक है। 3 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे, है ना। तो ये बात समझ में आई, यहाँ तक समझ में आया। अब आगे बढ़े भाई, और इसमें कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ नहीं लिखना है भाई, जितना है जितना कॉन्सेप्ट है वो लिखना है, और इससे ज़्यादा आपको लिखने की जरूरत नहीं। 3 नंबर के क्वेश्चन है, 4 नंबर के क्वेश्चन है, तो उतना ही लिखिए जितने में आपको मार्क्स मिलने वाला है। ज़्यादा और आपको फेकोलॉजी वाली लैंग्वेज लिखना नहीं, लेकिन खुद का दिमाग यूज़ करके ही लिख रहे हैं जितना भी सेंटेंस लिख रहे हैं, ठीक है। टॉपिक बना दीजिए, टॉपिक बनाने के बाद थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन दे दीजिए, ठीक। बात समझ में आई, आगे बढ़े। अब देखो जैसे सिमिलैरिटी देखो, कुछ बच्चों को मैं देखो स्माइल के साथ देखो इन लोग का सिमिलैरिटी सब एक जैसे दिख रहा है। इसको बोल सकते हो कि ये एमसीक्यू क्वेश्चन है सर, सबका आंसर सेम दिख रहा है मुझे, है ना। Option A, option B, option C, option D सब सेम दिख रहा है मुझे, ऐसा बोल सकते हो। तो ये सिमिलैरिटी दिखता है बच्चों, ठीक है, है ना, यही बता रहा था मैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अब देखो ये क्या दिख रहा है, दिखाई दे रहा है आपको, कुछ तो दिखाई दे रहा है सर। अब ये विलुप्त हो गया। क्या डायनासोर की विलुप्तीकरण किसी सक्षम प्रजाति के विकास के कारण हुआ है? इस संदर्भ में आपकी क्या राय है? आप बताओ, सोचो भाई, सोचो कि डायनासोर जो है, डायनासोर जो है आया तो था सर हमारे जीवन में, डायनासोर का कभी ना कभी बात हुआ है और हमने कभी सुना है उसके बारे में, वो तो आया था, लेकिन अब दिख क्यों नहीं रहा है? बहुत साल हो गया सर, उसका बारे में चर्चा भी नहीं हो रहा है, बस मूवीज बनता है, जु-, जुरासिक वर्ल्ड बनता है, बस उसमें बस देखे हैं सर। अब ये विलुप्त हो गए तो ये क्यों विलुप्त हो गया? अब वो पूछ रहा है इसका रीजन क्या हो सकता है? रीजन ये भी हो सकता है सर कि किसी और अन्य सक्षम प्रजाति के विकास के कारण, मतलब सर जो आपके क्या है भाई, जो आपके कहाँ गया, चला गया, जो आपके डायनासोर है वो डायनासोर के जैसे ही कोई हैवी, हैवी मतलब क्या, बड़ा भारी भरकम जानवर की उत्पत्ति के कारण ये बेचारा विलुप्त हो गया, समझ रहे हो? तो इसके पीछे का रीजन है, ये सही है कि इस संदर्भ में आपकी क्या राय है? तो आप खुद सोचिए, क्या ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी, संभावना है कि नहीं? तो ये भी बोल सकते हो। अब ये अगर मैं बात करूं उसकी प्रजाति जितना भी रहा होगा सर बात की बात है, लेकिन मैं अभी वर्तमान में क्या देखता हूं कि बहुत सारा हाथी देखता हूं, ऊंट देखता हूं, ये अभी भी है। अब ये है वो, वो भी तो हैवी जानवर है, भारी भरकम जानवर है, तो ये सब के होने से कहीं ना कहीं इसका भी इफेक्ट पड़ा होगा ना भाई। ये जो था उसको हटाने के लिए वो सब आ गया, अब वो सब जी क्या कर रहे हैं, राज कर रहे हैं बोल सकता हूँ, और डायनासोर खत्म हो गया। तो इस संदर्भ में आपका राय क्या बोलता है भाई, सोचिए। सोचने के बाद आपको पता चलता है सर कि इसका जो राय है, है ना, <clears throat> इसका जो मैं अपना राय देना चाहूंगा, हाँ बिल्कुल पॉसिबिलिटी है। अब आया हाथी, अब आया शेर, अब आया ऊंट, अब वो आने से जंगलों में दबाव, जंगलों में दबाव आने से क्या होगा भाई, उसकी प्रजाति में कमी। क्यों? क्योंकि उसके लिए भी जीवन यापन के लिए जो चाहिए वो जंगल में मिल रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं, धीरे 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 करके विकास, जीवों का विकास होते जा रहा है, और हम ह्यूमन नेचर जो आदमी है वो भी क्या कर रहे हैं, अपने जीवन यापन, अपने लकड़ी से लेकर हर चीज़ की कटाई के लिए जंगलों पर आश्रित हो रहे हैं। फिर ये समझ में आता है सर कि उसके लिए भी चारा वारा की जुगाड़ करने के लिए, मतलब चारा की बात करूं मतलब खाने के लिए जो गाय, जीव जंतु, भैंस और जितने भी हैं उन सब के लिए भी कुछ खाने की जरूरत पड़ती है, वो सब के भी दबाव पड़ा कहाँ, जंगलों में। अब ये भी जंगल में सबकी जरूरत पड़ रहे हैं, हाथी के विकास भी कर रहे हैं, तो वो सब का दबाव का इफेक्ट पड़ता है आपके डायनासोर में भी पड़ा होगा, इस कारण से वो क्या हुआ भाई, विलुप्त हो गया। तो ये इसका सिंपल सा साधा उत्तर है भाई। अब चलते हैं थोड़ा से आगे और आगे डिस्कस करेंगे और कुछ बच गया क्वेश्चन उस पर भाई, ठीक है। तो आज के लिए हम क्या करेंगे, इतना ही करेंगे भाई। अब हम क्या करेंगे, एक क्वेश्चन और है जो कि थोड़ा से कहा जा सकता है कॉन्सेप्चुअल है थोड़ा से। कुटुमसर गुफा की कानी मछली मछली की प्रजाति कैसे अपने ही वंश की मछलियों से अलग हो गई है, अपने आवास में अनुकूलित हो गई है, इस पर आप चर्चा कीजिए। तो ये बोलता है क्या, कुटुमसर गुफा कानी मछली का एक प्राकृतिक वास है, ठीक है, नेचुरल उसका क्या है भाई, आवास है, जहां इनके भोजन, प्रजनन व सुरक्षा की आवश्यकता की पूर्ति होती है। इसी कारण यह मछली अपने ही इस प्राकृतिक आवास में रहने के लिए अनुकूलित होता है। अनुकूलन जो बताया था, अब उसके लिए हर चीज मैनेज है। मतलब मैं बात करूं, आपको आपके घर में हर वो चीज़ मिल रहा है, पढ़ने के लिए आपको बुक्स मिल रहा है, गाइड मिल रहा है, आप जाने के लिए आपको स्कूल जा रहे हो, टिफिन भी मम्मी बना के दे रही है, उसके बाद घर आके आपको खेलने भी जाना है, घर आके आपको टीवी भी देखना है, वो भी कर रहे हो, उसके बाद आपको हमारे लेक्चर देखना है, उसके लिए मोबाइल भी मिल रहा है, तो ये सब मिल रहा है, तो आप अनुकूलित तो हो ही गए। अब उसको छोड़कर कहीं जाओगे क्या? आपको दस दिन के रिलेटिव यहाँ भेज दिए, मोबाइल को जब्त कर दिए मम्मी लोग, चले जाओगे क्या? नहीं जाओगे ना। तो वही बात चल रही है कानी मछली के बारे में। अब वो बोलता है कि इसी कारण यह मछली अपने ही इस प्राकृतिक आवास में रहने के लिए अनुकूलित होती है। सामान्यतः एक प्राकृतिक आवास में अनुकूलित जीवों के गुण किसी अन्य प्राकृतिक आवास में अनुकूलित जीवों से भिन्न होते हैं। कॉमन सी बात है, आपका गुण और आपके दोस्त का गुण थोड़ा बहुत सिमिलैरिटी तो रहेगा ना भाई। हो सकता है उनके मम्मी लोग उनके मोबाइल नहीं देते होंगे उनको, वो आपके ही मोबाइल यूज करते हो, बात की बात है ना। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था, तो इसी प्रकार जो कानी मछली के साथ जो हो रहा है, जो कुटुमसर गुफा में पाया जाता है, वो भी भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हालांकि इसको जो है कब पूछा गया था, उन्नीस से पूछा गया था ना, ये आ भी सकता है, रिपीट भी हो सकता है भाई, ठीक है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में से एक है ये, है ना। अब मैं क्या बोल रहा था, हाँ, अनुकूलित जीवन में भिन्न होता है, यही कारण है कि कानी मछली अपने ही वंश के अन्य मछलियों से अलग है भाई, ठीक है। वो खुद अनुकूल है, वो अपने जगह में खुश है, तो क्यों दूसरे के घर जाएगा भाई वो, है ना। आप अपने घर में खुश हो तो आप क्यों अपने मामा यहाँ जाओगे, ठीक है, वही बात है ना, ठीक। तो आज के लिए इतने करते हैं भैया, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। हमारा जो एग्जाम सीरीज मिशन जो चल रहा है बच्चों, है ना, वो जो है, हाँ, जीवाश्म क्या है इसको मैं बाद में समझाऊंगा बच्चों, ठीक है, इसको मैं समझाऊंगा वो भी अच्छे से, कब, हम नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना ही करेंगे, ठीक है। अब हमारा जो एग्जाम सीरीज चल रहा है मिशन, उसमें आप बिल्कुल अपने दोस्तों और खुद अच्छे से अपडेट ले रहे होंगे भाई, और बिल्कुल हमारे चैनल को सब्सक्राइब के लिए। आज के लिए हम इतना ही करते हैं बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, धन्यवाद।